हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब भी अच्छे ही होंगे और आपकी फॉर्म भरने की जो प्रक्रिया है वो ठीक तरह चल रही होगी। लग नहीं रहा है कि आपकी फॉर्म भरने की UPSI का जो फॉर्म भरा जा रहा है उसकी प्रक्रिया ठीक से चल रही है। आप में से हजारों लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं और वो क्वेश्चन ये चार हैं, वो चार क्वेश्चन हैं, आपने थंबनेल देख के भी समझ लिया होगा। अभी मैं इनका सॉल्यूशन कर देता हूं। सबसे पहला क्वेश्चन है, क्या सर डिग्री या प्रोविजनल डिग्री चाहिए जो Scan होगी? क्या सर Final Year की मार्कशीट Scan हो रही है या मतलब Scan नहीं हो रही है, हो रही है, इस चीज के बारे में कंफ्यूजन है। तीसरी बात है, जिनका अभी अभी रिजल्ट आया है, कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिन्होंने अभी रिजल्ट निकाल दिया है फाइनल वालों का, तो क्या वो अप्लाई कर सकते हैं? और जो लोग अभी राज्य सरकार या केंद्र सरकार की सेवा में हैं उनको अप्लाई करने से पहले NOC देना होगा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना होगा, अनापत्ति प्रमाण पत्र देना होगा। तो इनके बारे में मैं डिस्कशन करता हूं और ध्यान से सुन लेना, आपकी दिक्कत अभी बिल्कुल खत्म कर देता हूं। सबसे पहले इसकी बात करते हैं, क्या डिग्री या प्रोविजनल डिग्री चाहिए? देखो Scan तो हो रही है, इतना तो बात आपको पक्का पता होना चाहिए, आपको नोटिफिकेशन पढ़ना चाहिए। देखो मैं नोटिफिकेशन खोलता हूं, आपको मैं यहां पे दिखाता हूं साइड में, एक सेकेंड आप वेट कीजिए। आपको आप यहां देखिए, इधर मैं यहां पे दिखा रहा हूं आपको, आप आराम से यहां देखो। देखो ये आ, ये जो बात है अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना, आप यहां देखो आराम से, मैं जूम करके जितना दिखा सकता हूं, अगर आपको दिख नहीं रहा है तो स्क्रीन वाइड कर लो। ये नोटिफिकेशन में आपके लिखा हुआ है, इसके माध्यम से मैं आपको चीजें समझा रहा हूं। इसमें लिखा है पॉइंट नंबर छह, ये पेज नंबर दस पे है नोटिफिकेशन के, अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना। इसमें लिखा है ऑनलाइन आवेदन करते समय अभ्यर्थियों के पास यथा अपेक्षित निम्नलिखित अभिलेख होने आवश्यक है। यानी ये बोला जा रहा है कि आगे जो जो हम डॉक्यूमेंट बता रहे हैं वो चीज होनी जरूरी है। और अभ्यर्थी द्वारा आवेदन करते समय Scan करके आवेदन पत्र के साथ अपलोड व अटैच किए जाएंगे। जो डॉक्यूमेंट ये नीचे बताने वाले हैं इनको Scan किया जाएगा और ये अपलोड होंगे और आपके फॉर्म के साथ अटैच होंगे, नहीं तो आपका फॉर्म नहीं भर पाएगा। सबसे पहले इन दोनों क्वेश्चन का आंसर, इन तीनों क्वेश्चन का आंसर इससे निकल रहा है। ये देखो क में शैक्षिक अर्हता संबंधी अभिलेख, शैक्षिक अर्हता यानी कि आपकी जो एजुकेशनल एजुकेशनल एलिजिबिलिटी है कि आप परीक्षा के लिए पात्र हैं कि नहीं है, उससे संबंधित अभिलेख चाहिए। क्या चाहिए? या तो होना चाहिए स्नातक उपाधि अंक पत्र। स्नातक उपाधि अंक पत्र का क्या मतलब है? इसका मतलब है आपके पास Final Year की मार्कशीट होनी चाहिए, आपके पास Final Year की ओरिजिनल मार्कशीट होनी चाहिए। जाओ Scan कराओ, लगा दो फॉर्म में, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, इजीली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखो दूसरी बात है, अब बोल रहे हैं प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र है डिग्री। डिग्री अब बच्चों को यह टेंशन हो रही है कि डिग्री लगानी है। आपको पता होगा कि कोई भी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएशन होने के तीन साल के से पहले, ग्रेजुएशन होने के तीन साल से पहले डिग्री नहीं देती। जिनका तीन चार साल पहले का ग्रेजुएशन हो रहा है, वो डिग्री लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। वो केवल ये चाहता है, वो ये देखना चाहता है कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई है कि नहीं हुई है। तो अगर आपने अभी पिछले साल किया है तो अपनी Final Year की मार्कशीट का Scan करवाओ, ठीक है। यदि आपका दो तीन साल पहले का है तो आप चाहे तो मार्कशीट Scan कराओ या आप अपनी डिग्री Scan कराओ, एक चीज Scan करा दो, कोई भी दिक्कत नहीं है। और अगर आपका Final Year की मार्कशीट में कोई दिक्कत है, अब प्रोविजनल डिग्री की बात है, प्रोविजनल डिग्री भी तो यही बात बताती है। अगर आपके पास डिग्री भी नहीं है और किसी कारण से आपकी मार्कशीट भी फंसी हुई है तो आप प्रोविजनल डिग्री लगा दो, ठीक है, उससे आपका काम चल जाएगा। तो इसमें बात है डिग्री, प्रोविजनल डिग्री, ये बात आपको क्लियर होगी होगी और Final Year की मार्कशीट वाली बात भी क्लियर होगी होगी। पर इतना जरूर है कि Scan हो रही है, अटैच होगी और अपलोड होगी, इस बात का आप ध्यान रखिए। और डिग्री, डिग्री है तो डिग्री लगा दो, Final Year की मार्कशीट है Final Year, Final Year की मार्कशीट लगा दो, या अगर इन दोनों में से फिलहाल अभी कुछ नहीं है, डिग्री नहीं है, तीन साल बाद मिलेगी, या जो ये आपकी मार्कशीट है Final Year की, ये आपके पास किसी कारण से नहीं है, कॉलेज से इशू नहीं हुई है, तो आप प्रोविजनल डिग्री लगा दो। अब क्वेश्चन आता है तीसरा कि जिनका अभी अभी रिजल्ट आया क्या वो अप्लाई कर सकते हैं? हाँ भाई, वो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यदि उनका रिजल्ट आ गया है तो आप अपनी इंटरनेट वाली लगाओ, ठीक है, उसको अब देखो कि वो उसमें एक चीज चेक कर लेना, क्योंकि मैंने जितने भी मेरे जानने वाले हैं फॉर्म भर रहे हैं उनके, उनसे भी जानकारी ली है कि फॉर्म भरे जा रहे हैं कि नहीं भरे जा रहे हैं। साथ में एक दिक्कत और भी, एक चीज और भी बताऊंगा, ओटीपी वाली दिक्कत बोल, बहुत बोल रहे थे आप कि ओटीपी का दिक्कत हो रहा है, ओटीपी का इशू हो रहा है, तो इसके बारे में भी बता रहा हूं मैं आपको। तो उसमें उनसे सबसे मैंने पूछा, हमारे शहर के जो सबसे बड़े-बड़े लोग हैं जो बहुत ज्यादा फॉर्म भरते हैं, उन्होंने इनके बारे में तो बोल दिया, पर जिनका रिजल्ट अभी आया है इस तरह कोई फॉर्म अभी उनके पास नहीं गया है, पर यहां से देख के ऐसा 99.99% लग रहा है यदि आपकी यूनिवर्सिटी ने आपका फॉर्म, आपका रिजल्ट निकाल दिया है, आपके पास जो इंटरनेट वाली जो आपका रिजल्ट होता है वो आपके पास है, तो आप उसको अटैच करो, उससे प्रमाणित हो जाएगा कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है। और फिर देखो कि अ, अ, वो उसको एक्सेप्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो आप उसको, अ, मतलब क्या बोलते हैं, अटेस्ट करवाओ अपने कॉलेज से और उसके बाद Scan करो, उम्मीद है आपका काम हो जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब बात करते हैं NOC की। इसके बारे में मैं आपको प्रमाण पत्र आपको यहां पे दिखा रहा हूं, आप ध्यान से देखो। उसी पेज नंबर 10 पे ये लिखा हुआ है, यहां पे देखो आप, उसी पेज नंबर 10 पे लिखा हुआ है, जो अभ्यर्थी केंद्र या राज्य सरकार की सेवा में सेवारत हैं उन्हें आवेदन करने से पूर्व अपने सेवा योजक से निर्गत अनापत्ति प्रमाण पत्र यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट प्राप्त करना अनिवार्य होगा। जब उनसे अपेक्षा की जाएगी उसे प्रस्तुत करना होगा। तो अब यहां पे एक बात नोट, नोटिस करो आप कि आवेदन करने से पूर्व, आप अप्लाई करने से पहले अपने अधिकारी से, जो भी ये सेवा योजक आपका होगा उससे आपको, उस डिपार्टमेंट से आपको, चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब कर रहे हो या आप स्टेट गवर्नमेंट के किसी भी डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हो, तो वहां से आपको NOC लेना जरूरी है। ये अटैच होके लगेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और, अ, इसको ये अटैच होना नहीं लिखा है, अटैच होना नहीं लिखा है, मेरे मुंह से निकल गया है। तो ये आपको लेना जरूरी है, ये ले लेना जरूरी है, पर अटैच होने जैसी बात इसमें नहीं है। अटैच होने वाले ये वाले हैं, ये उससे ऊपर लिखा हुआ है, दसवें पेज पे ऊपर लिखा हुआ है कि अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना जरूरी है और जब भी आपसे मांगा जाएगा आपको प्रस्तुत करना होगा, ये बात इसमें आ रही है। तो उम्मीद है आपको सब बातें समझ में आई होंगी। अब यहां पे देखो ओटीपी, कल जो फॉर्म शुरू हुए थे उनमें ओटीपी आने की समस्या हो रही थी, तो लिंक एक्टिवेट जो एकदम से हुआ था तो कई बार बर्डन पड़ता है, लोड पड़ता है, तो उसकी वजह से ठीक से चीजें कार्यरत नहीं हो पाती हैं, कार्य नहीं हो पाता है। पर अब ओटीपी वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, अभी कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। अगर कहीं छुटपुट जगह दिक्कत आ रही होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी, बिल्कुल भी पैनिक मत होइए। उम्मीद है आपको आपका सोल्यूशन मिल गया होगा और अच्छे से चीजों को पढ़ते रहिए, समझते रहिए। साथ में RAM JI KI PATHSHALA चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देखो, मैं बहुत बेहतर तरीके से सब चीज आपको पढ़ा रहा हूं, समझा रहा हूं। रणनीति भी, ये चीजें भी, मोटिवेशन भी और ज्ञान भी, सब कुछ आपको इसी चैनल में मिल जाएगा। तो मैक्सिमम शेयर करो और इसी अच्छी बात के साथ वीडियो को लाइक करना मत भूलो। तो आप देख रहे थे RAM JI KI PATHSHALA, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।